भारतीय जनता पार्टी ने जब से देश की कमान संभाली है, तब से उसके फैसले देश की जनता के लिए मुसीबत ही पैदा कर रहे हैं। ऐसे में जनता की परेशानियों को देखते हुए विपक्ष तो सरकार के फैसलों की आलोचना कर ही रहा है और अब तो सरकार के अपने भी उस पर हमलावर हैं। तो अब अपने किस फैसले के चलते अपनों के निशाने पर आई सरकार, जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। Modi Sarkar ने जब से सत्ता संभाली है, देश में निजीकरण को बढ़ावा दिया जा रहा है, जबकि सत्ता में आने से पहले BJP ने रोजगार देने के बड़े-बड़े वादे किए थे और अब निजीकरण करके BJP लोगों को नौकरियाँ देने के बजाय नौकरियाँ खत्म कर रही है, जिसके चलते विपक्ष तो Modi Sarkar के इस फैसले के खिलाफ आवाज उठाता ही रहता है और अब BJP के ही सांसद ने BJP पर निशाना साधा है। पिछले कई दिनों से लगभग हर मोर्चे पर सरकार के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद कर रहे पीलीभीत से सांसद Varun Gandhi ने अब निजीकरण के मुद्दे पर सरकार को घेरा है और अपनी ही सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है। इतना ही नहीं, उन्होंने बैंक और रेलवे के निजीकरण को लेकर चिंता जाहिर की। उन्होंने कहा कि सरकार के इस कदम से बहुत सारे लोगों के रोजगार चले जाएंगे। वरुण ने ट्वीट कर कहा कि केवल बैंक और रेलवे का निजीकरण ही पाँच लाख कर्मचारियों को जबरन सेवानिवृत्त यानी बेरोजगार कर देगा। समाप्त होती हर नौकरी के साथ ही समाप्त हो जाती है लाखों परिवारों की उम्मीदें। सामाजिक स्तर पर आर्थिक असमानता पैदा कर एक लोक कल्याणकारी सरकार पूंजीवाद को बढ़ावा कभी नहीं दे सकती। Varun Gandhi ने सरकार के निजीकरण को बढ़ावा देने के फैसले की कड़ी आलोचना की है। इससे पहले सरकार की तरफ से दो सरकारी बैंकों के निजीकरण को लेकर भी विपक्ष ने विरोध प्रदर्शन किए थे। कांग्रेस का कहना था कि पूर्व प्रधानमंत्री indira gandhi ने चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था, लेकिन ये सरकार एक एक करके मर्ज कर रही है। इससे गरीबों को बैंकों का लाभ नहीं मिलेगा। ये काम इसलिए किया जा रहा है ताकि केवल कुछ लोगों को ही बैंकों का फायदा मिले। अभी तक विपक्ष ही सरकार के फैसले की निंदा कर रहा था, लेकिन अब तो सरकार के अपने सांसद भी उस पर सवाल उठा रहे हैं। ऐसे में देखना होगा कि सरकार की आंखें कब खुलती हैं। DB live ki report.